नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखे हुए एक ऐतिहासिक उपन्यास Roothi Rani का अध्याय आठ। राजपूतों की बहादुरी। शेरशाह ने जब सुना कि हुमायूं साहब बचकर निकल गया तो उसे शक हुआ कि राव जी की जरूर उससे साठगांठ है। बिगड़ गया और फौरन मारवाड़ पर चढ़ दौड़ा। राव जी अजमेर जाने को तो पहले से ही तैयार थे। अब मेड़ते का रास्ता छोड़कर जेतारन के रास्ते से चले। जोधपुर के फौजदार ने रावजी के हुक्म से कोसाना में जाकर रानी उमादेई के जुलूस का इंतजाम मेड़ते के हाकिम से ले लिया। मेड़ते के हाकिम और आसाजी दोनों ने रुखसत होते वक्त रानी की सरकार से खिलत पाई। हाकिम मेड़ते को आया, आसाजी जैसलमेर सिधारे। राव जी ने नादिर शाही हुक्म दे दिया था कि तुम आज से हमारे राज में न रहना। जब राव जी अजमेर पहुंचे तो शेरशाह ने सुना कि उनके पास अस्सी हजार सवार हैं। सुनते ही सन्नाटे में आ गया, हियाब छूट गया, आगे कदम ना उठे। मगर बैरम जी मेड़ते ने कहा, आप चलें तो सही, मैं राव जी को दम से दम में भगाए देता हूँ। हिंदुओं की अनबन और फूट ने हमेशा मुल्क वीरान किए हैं और गैरों से हमेशा हारें दिलाई हैं। यह बैरम जी मेड़ते का सरदार और उस बहादुर जयमल का बाप था जिसने चित्तौड़ के घेरे में अकबर को नाकों चने चबाए थे और जिसके नाम पर आज तक सारा राजस्थान गर्व करता है। राव जी ने उसे मेड़ते से निकाल दिया। इसी का बदला लेने के लिए वह शेरशाह से जा मिला था। शेरशाह को बैरम के कहने का यकीन न हुआ। वह फूंक फूंक कर कदम धरता आगे को चला, मगर अब अजमेर के बहुत करीब पहुंच गया तो उसने उनसे कहा कि अब आप अपनी होशियारी दिखाइए। बैरम ने कहा, बहुत खूब। चुनांचे उसने राव मालदेव जी के सरदारों के नाम फारसी में इस मजमून के फरमान लिखे। हम आप साहबों के लगातार तकाजों से मजबूर होकर यहाँ तक आ पहुंचे हैं। अब आप लोग अपने वचन के अनुसार राव जी को गिरफ्तार करके हमारे पास लाइए। खर्च के लिए फिरोजियां भेजी जाती हैं। दोस्तों, फिरोज शाही सिक्कों को कहते थे जो इस जमाने में चलता था। इसके बाद बहुत सी ढालें मंगाकर ये फरमान उनकी गद्दियों में रख कर सी दिए और जिस ढाल में सरदार के नाम का फरमान था वह उसी सरदार के पास बेचने के लिए भेजा और बेचने वालों को कह दिया कि वह जिस दाम में लें दे आना, नफे नुकसान का ख्याल न करना। फिर कई फिरोजियां शेरशाही खजाने से लेकर कुछ तो अपने पास रख लीं और बाकी अपने आदमियों के हाथ रावजी से उर्दू बाजार में सजवाकर सस्ते दामों में बिकवा डालें। इस तरह रावजी के सरदारों ने लड़ाई की जरूरत से ढालें सस्ती महंगी खरीद लीं। यह कार्रवाई करके रात को बैरम जी राव मालदेव जी की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज की कि आपने मेड़त मुझसे छीन लिया और बीकानेर के राव जैसती को मार डाला, लिहाजा अगर हम शेरशाह से मिल जाएं तो ये हमारे लिए बिल्कुल ठीक बात होगी। पर आपके सरदार उससे क्यों मिलने जाएं? गालिबन उन्होंने खूब रिश्वत ली है। राव जी, अजी मुझे तो इसकी खबर नहीं, इसका कोई सबूत भी है? बैरम जी, सबूत क्यों नहीं? अपने सरदारों की ढालें तो देखिए, उनकी गद्दियों में बादशाह के फरमान हैं। इसके अलावा लाखों फिरोजियाँ बादशाह से ली गई हैं, क्या बाजार में न बिकी होंगी? बैरम जी यह फुलझड़ी छोड़कर चलता बना, पर राव जी फिर में पड़ गए। आदमी भेजकर फिरोजियों का पता चलाया तो वह सब रईसों के पास निकली। उनसे पूछा तो जवाब मिला कि अपने ही आदमी बेच गए हैं। दूसरे दिन जब वह सरदार मुजरे को आए तो राव जी ने उनके पास नई नई ढालें देखकर कहा, यह कहाँ से आई? जवाब मिला कि व्यापारियों से खरीदी गई हैं। राव जी ने देखने के बहाने से सब ढालें रख लीं। दरबार बर्खास्त हो जाने के बाद उन्हें चिरवा कर देखा तो वही फरमान मिले जिनका जिक्र बैरम जी ने किया था। मुंशी बुलवा कर पढ़वाया तो मजमून भी वही निकला। अब पक्का यकीन हो गया कि सरदार लोग उन्हें जरूर दगा देंगे। इसमें शक नहीं कि बैरम की चाल काम कर गई, मगर उसका कारण यही नहीं था कि चाल खुद अच्छी थी, बल्कि इसलिए कि राव जी को अपने सरदारों पर पहले से कुछ संदेह था। अगर ऐसा न होता तो वह कुल सरदारों की ढालों में ही यह फरमान छिपाते। क्या उन्हें और कोई जगह नहीं मिलती थी? और फिर सबके नई नई ढालें खरीदते। यह बारीकियां राव जी की अक्ल में न आईं। कुमार राम से तो पहले ही नाराज हो रहे थे, अब सरदारों पर से भी एतबार जाता रहा। उसी दम हुक्म दिया कि फौज यहाँ से कूच करे। इस हुक्म ने तमाम फौज में खलबली मचा दी। पुरजोश राजपूत अपने अपने अरमान निकालने की तैयारियां कर रहे थे। कोई तलवारें साफ कर रहा था, कोई तीर कमान का अभ्यास कर रहा था, कोई वर्दी संभाल रहा था। सारी फौज में दूसरे दिन लड़ने की खुशी फैली हुई थी कि यकायक रावजी का यह हुक्म निकला। सरदारों को फौरन खटका हुआ कि रावजी हमसे नाराज हो गए हैं, वरना जीती जिताई लड़ाई छोड़कर यूं कूच का हुक्म हरगिज न देते। सबके सब जमा होकर रावजी की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की कि आप हमारी तरफ से दिल में किसी किस्म की बदगुमानी न रखिए। हम मरते दम तक आपका साथ न छोड़ेंगे। हम लड़कर अपनी जान देंगे, मगर मैदान में मुंह न मोड़ेंगे। हम शेरशाह सूरी से हरगिज नहीं मिले। जरूर आपको किसी ने धोखे में डाल दिया है। पर राव जी को यकीन न आया और फौज कूच करने की तैयारी करने लगी। शेरशाह ने दुश्मन को यूं मैदान से भागते देखकर बैरम जी और दूसरे साजिशी सरदारों की हिम्मत दिलाने से रावजी का पीछा किया। जब रावजी बाबरा जिला जैतारन के पास सुंबल नदी में उतरे तो उनके सूरमा सरदार जेता और कोपा ने अर्ज की, यहाँ तक जो जमीन हम पीछे छोड़ आए हैं वो आपकी जीती हुई थी और हमारे कब्जे में थोड़े ही दिनों से थी, मगर अब यहाँ से आगे हमारे पुरखों की जायदाद है। हम ऐसे कपूत नहीं हैं कि अपने बाप दादा के मुल्क को यूं सहज में छोड़कर चले जाएं।
आप जाते हैं तो खुशी से जाइए, हम तो शेरशाह से यहीं जमकर लड़ेंगे। वह भी तो देखे कि राजपूत ज़मीन के लिए कैसी बेदर्दी से लड़कर जान देते हैं। राव जी ने कहा, यहाँ लड़ना फिजूल है, अब चले हैं तो जोधपुर ही पहुंचकर लड़ेंगे। मगर जेता और कोपा ने न माना। वे अपने दस हज़ार सैनिकों के साथ जान पर खेलने वाले बहादुर राठौरों को लेकर पलटे और बादशाही फौज पर पिल पड़े और ऐसा जी तोड़कर लड़े कि बादशाह समझा, अब हारा अब हारा। मगर दस हज़ार राजपूत पचास हज़ार आदमियों के मुकाबले में क्या कर सकते थे? हाँ, उन्होंने उस राजपूती दिलेरी का नमूना दिखा दिया जो फतेहपुर सीकरी, हल्दी घाटी, चित्तौड़गढ़ के मैदानों में बार बार ज़ाहिर हो चुकी है। अगरचे सबके सब खेत रहे, मगर अपनी बहादुरी का सिक्का बादशाह के दिल पर जमा गए। शेरशाह ने खुदा को दोहरा शुक्रिया अदा किया और सरदारों से कहा, बड़ी खैरियत हुई, वरना मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की सल्तनत हाथ से गई थी। दूसरे दिन हार की खबर पाकर रावजी ने सेवानी की तरफ़ बाग मोड़ी। जोधपुर को लिखा कि किले की खूब तैयारी करो और रानियों को हमारे पास भेज दो। Roothi Rani को भी यही पैगाम दे दो। किलेदार ने हुक्म पाते ही सब रानियों और सेवानों को भेज दिया। जोधपुर से पश्चिम में तीस कोस की दूरी पर यह जगह है और खुद किला दुरुस्त करके लड़ने मरने के लिए तैयार हो बैठा। जो राठौर साहब राव जी की बदगुमानी से दुखी होकर अलग हो गए थे और जो कुछ वे जो जेता और कोपा के साथियों में से बच रहे थे, वे सब मिलकर Roothi Rani की खिदमत में हाजिर हो गए। इस तरह रानी के पास जान पर खेलने वालों की एक खासी जमात तैयार हो गई। रानी ने बावजूद किलेदार के लगातार तकाजों के कोसाने से कूच न किया। शेरशाह खुद तो न आया, मगर अपने सरदार खवास खां को पाँच हज़ार सिपाहियों के साथ जोधपुर फतेह करने के लिए भेजा। उसने आकर किला घेर लिया। किलेदार उससे कई दिन तक लड़ा, मगर अब किले का सब पानी खर्च हो चुका और उसने दरवाज़ा खोल दिया और एक घमासान लड़ाई लड़कर मर गया। किले पर खवास खां का कब्जा हो गया। इस तरह राव जी की बदगुमानी और बुजदिली ने दुश्मनों के हाथ में ज़बरदस्ती फतेह का झंडा दे दिया। जेता और कोपा के मारे जाने के बाद भी राव जी के पास सत्तर हज़ार सिपाही थे। अगर बजाय सेवानी के जोधपुर आते और सारी ताकत से मुकाबला करते तो यकीन था कि बादशाह की हार होती, किंतु यह नौबत आ गई कि पाँच हज़ार आदमियों ने जोधपुर घेरा डालकर जीत लिया। राजपूतों ने जहाँ असीम वीरता दिखाई है, वहाँ बहुत बार रणनीति के अपने अज्ञान का सबूत भी दिया है। खवास खान ने किले पर अपना सारा कब्जा जमाकर फौज का एक हिस्सा बीकानेर को रवाना कर दिया। वह राव जयस्ती के लड़के कन्यान मल को गद्दी पर बिठा दे। इस तरह बैरम जी के साथ भी थोड़ी सी फौज मेड़ता फतेह करने के लिए भेजी। इतने में खवास खां को खबर मिली कि राठौर कोसाने में जमा हो रहे हैं। वह फौरन वहाँ पहुँचा और Roothi Rani को कहलाया कि या तो हमसे लड़ो या जगह खाली कर दो। रानी ने जवाब दिया कि मैं लड़ने को तैयार हूँ, तेरा जब भी जी चाहे आ जा, मैं औरत हूँ तो क्या, मगर राजपूत की बेटी हूँ।
खवास खान ने अपने सरदारों से सलाह ली कि अब क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा, अभी थोड़े से राजपूतों ने बादशाह से लड़कर आफत मचा दी थी, उसके साथ राजा भी न था। अगर वह होता तो नहीं मालूम क्या गजब होता। अब फिर उन्हीं से खामखा झगड़ा मोल लेने की क्या जरूरत है। यह ठीक है कि राजा यहाँ नहीं है, मगर रानी तो है। उसके सरदार अपनी रानी की इज्जत बचाने के लिए जी तोड़ कर लड़ेंगे और रानी खुद भी दबने वाली नहीं नजर आती। खवास खान ने कहा, यह तो ठीक है, मगर यहाँ से बिना लड़े जाऊंगा तो लोग कहेंगे कि मर्द होकर औरत के सामने से भाग गया। सरदारों ने जवाब दिया कि औरत से न लड़ने में इतनी जिल्लत नहीं जितनी उससे हार जाने में। आखिरकार यह फैसला हुआ कि इस मामले में बादशाह की राह की गुजारिश की जाए। बादशाह उस वक्त अजमेर में था और राणा उदय सिंह पर चढ़ाई करने की फिक्र में था। खवास खान की अर्जी पहुंचते ही उसने जवाब दिया कि अब इन भिंडों के छत्ते को न छेड़ो, जो मुल्क कब्जे में आ गया है उसी को गनीमत समझो। हाँ, अगर वह खुद लड़ने आए तो मैदान से न हटो। हाँ, उसके पास कहला भेजा है कि जहाँ मेरा लश्कर पड़ा है, हुक्म हो तो वहाँ एक गांव बसाकर चला जाऊं, ताकि आपके मुल्क पर मेरा भी कुछ निशान रह जाए। रानी ने फरमाया, नाम नेकी से रहता है, गांव बसाने से नहीं। इस वक्त तू जोधपुर का हाकिम है, अगर तू रियाया के साथ बर्ताव करेगा, उसे आराम चैन से रखेगा तो आप तेरी यादगार बना देंगे। खवास खान ने गुजारिश की, खुदा आपकी जुबान मुबारक करें, मैं जो अपने हाथ से कर जाऊं वही अच्छा है, फिर नहीं मालूम यहाँ मेरा रहना हो या ना हो। रानी ने अपने सरदारों से मशविरा किया। उन्होंने कहा, क्या नुकसान है, अपने देश में एक और गांव बढ़ जाएगा। चुनांचे रानी ने खवास खां की दरख्वास्त मंजूर कर ली और वह नेक मर्द खवासपुर संवत 1600 में वहां से चल दिया। दोस्तों, अभी आप सुन रहे हैं मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखा हुआ उपन्यास Roothi Rani, अध्याय 8।